Hello everyone, welcome to NS education. NS education के इस वीडियो में बात करेंगे हम 21 MARCH के सारे मध्य प्रदेश के current affairs के बारे में। और वीडियो को स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले क्विक रिकैप करेंगे हम कल के वीडियो का। उस्ताद अलाउद्दीन खां संगीत समारोह का आयोजन 19 MARCH से 21 MARCH तक किया जाएगा। यह समारोह का कौन सा संस्करण होगा? तो ये समारोह का छियालीसवां संस्करण होगा और इसका जो आयोजन है, ठीक है, ये 19 MARCH से लेकर 21 MARCH तक किया जाएगा मैहर में। मेहर बैंड जो है, मेहर बैंड के संस्थापक कौन थे? मेहर बैंड के संस्थापक उस्ताद अलाउद्दीन खां थे, ठीक है। तो ये भी अपने को याद रखना है। और ये जो अकादमी है कहाँ पर स्थित है? अकादमी भी आपकी मैहर में स्थित है, ठीक है। अगला, हाल ही में प्रदेश के वरिष्ठ साहित्यकार एवं मध्य प्रदेश लेखक संघ के संरक्षक वटुक चतुर्वेदी का निधन हो गया। उनका संबंध किस जिले से है? इनका संबंध मध्य प्रदेश के विदिशा जिले से है, लेकिन ये फिर भोपाल में शिफ्ट हो गए थे। नेक्स्ट है, अफ्रीकन चीतों की शिफ्टिंग के लिए जो wild life institute of India है, उन्होंने नौरादेही अभ्यारण्य का सर्वे भी हाल ही में किया है। मध्य प्रदेश के तीन अभ्यारण्य जो हैं, कूनो पालपुर, गांधी सागर और नौरादेही, इन तीनों अभ्यारण्यों को इसके लिए चयनित किया गया है। भोपाल में आयोजित ऊर्जावस्था सम्मान समारोह 2021 में मध्य प्रदेश की संस्कृति, पर्यटन और अध्यात्म मंत्री उषा ठाकुर ने किसे आर्ट एंड कल्चर के क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य करने के लिए सम्मानित किया है? तो ये भूरीबाई हैं, जिनको भी हाल ही में पद्मश्री सम्मान से भी सम्मानित किया गया था। अभी हाल ही में किस संस्थान को प्रतिष्ठित राष्ट्रीय मूल्यांकन और प्रत्यायन परिषद यानी कि नैक से सम्मानित किया गया है? तो ये सिस्टैक है। इससे पहले डीएवीवी जो है, डीएवीवी देवी अहिल्याबाई यूनिवर्सिटी जो है, उसको भी नैक का ए प्लस सर्टिफिकेट जो है वो मध्य प्रदेश का पहला ऐसा इंस्टीट्यूट बना था जिसको ये नैक का सर्टिफिकेट यूजीसी के द्वारा दिया गया था। हमारी मध्य प्रदेश की current affairs अवेलेबल है, ये नवंबर तक अवेलेबल है, दिसंबर पे मैं अभी काम कर रहा हूँ, आपको एक दो दिन के अंदर ही दे पाऊंगा। और इसके साथ साथ आपको जनवरी से लेकर MARCH तक का करंट अफेयर भी जल्द ही मिल जाएगा 2021 तक का, ठीक है। और आपको अगर आप MPPSC की तैयारी करना चाहते हैं तो MPPSC की तैयारी के लिए आपको पढ़ना पड़ेगा कम से कम फरवरी 2021 तक का करंट अफेयर, यानी कि आपको हमारी MARCH तक की जो पीडीएफ है, अगर आप इस पीडीएफ से पढ़ते हैं तो MARCH तक की पीडीएफ आपको कम से कम पढ़नी पड़ेगी। फरवरी तक का आपको कंटेंट रेडी करके रखना पड़ेगा क्योंकि ऑफलाइन एग्जाम है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के करंट अफेयर को। MPPSC की टेस्ट सीरीज पे 400, फ्लैट 400 कूपन यूज करके आप पाँच सौ रुपये तक का डिस्काउंट ले सकते हैं। ये ऑफर सिर्फ दो दिन के लिए रहेगा, अगर आप लेना चाहें तो अभी इसको आप ले सकते हैं। स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है, मुख्यमंत्री तेंदूपत्ता संग्राहक सहायता योजना में इस वित्त वर्ष में अब तक कितने रुपए की सहायता राशि वितरित की जा चुकी है। तो ये दो करोड़ से अधिक सहायता राशि जो है वो वितरित की जा चुकी है इसके अंदर। और यहाँ पर अगर हम बात करें तो एग्जैक्ट डेटा की बात करें तो दो करोड़ छब्बीस लाख बीस हजार रुपए की सहायता राशि इस योजना के अंतर्गत वितरित की जा चुकी है। साथ ही यहाँ पे अगर हम बात करें कि मध्य प्रदेश में जो तेंदुपत्ता संग्रहण है उसमें करीब 33 लाख संग्राहक जुड़े हैं, इनमें से चवालीस फीसदी महिलाएं हैं। इन संग्राहकों को आर्थिक संबल देने के लिए तेंदुपत्ता संग्रहण का जो पारिश्रमिक है तथा प्रोत्साहन पारिश्रमिक बोनस के रूप में इनको दिया जाता है। एक और चीज ध्यान रखिएगा, तेंदुपत्ता संग्रहण जो है, ठीक है, इसके लिए मानक बोरा, प्रति मानक बोरा पच्चीस सौ रुपए की जो राशि है वो दी जाती है। 2019 में ये राशि अपडेट हुई थी, कितनी? पच्चीस सौ रुपए की राशि जो है ये दी जाती है प्रति मानक बोरा। तो ये भी ध्यान रखिए, ये प्रश्न एग्जाम में पूछा जा चुका है। पिछले वर्ष की अगर हम बात करें तो पंद्रह लाख अट्ठासी हजार मानक बोरा तेंदुपत्ता संग्रहित कर संग्राहकों को तीन सौ संतानवे करोड़ रुपए का पारिश्रमिक दिया गया था। वर्ष 2018 में संग्रहित और तेंदुपत्ते के व्यापार से हुए शुद्ध लाभ में से एक सौ तिरासी करोड़ इकतीस लाख की प्रोत्साहन राशि पारिश्रमिक के रूप में इनको दी जा चुकी है। ठीक है, तो ये अपने को थोड़ा सा जो चीजें हैं याद रखनी है। अगर हम बात करें मध्य प्रदेश तेंदुपत्ता व्यापार विनियमन अधिनियम के बारे में, तो ये कब आया था? तो ये अधिनियम आया था आपका 1964 में, मध्य प्रदेश तेंदुपत्ता व्यापार विनियमन अधिनियम, ठीक है, 1964 का था। इसको 28 नवंबर 1964 को लागू किया गया था। ठीक है, ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट बात करें अगर हम जो लघु वनोपज संघ है, लघु वनोपज राज्य लघु वनोपज व्यापार एवं विकास सहकारी संघ जो होता है, इसकी स्थापना हुई थी 1984 में। ठीक है, इसका गठन हुआ था 1984 में, स्थापना नहीं बोलेंगे, ठीक है, 1984 में इसका गठन किया गया था। ठीक है, तो ये जो लघु वनोपज संघ है, इसके द्वारा एकलव्य शिक्षा विकास योजना चलाई जा रही है। एकलव्य शिक्षा विकास योजना का प्रश्न एक बार पूछा जा चुका है कि एकलव्य शिक्षा विकास योजना जो है ये किसके लिए चलाई जाती है। ठीक है, तो जो तेंदुपत्ता संग्राहक हैं या फंड मुंशी हैं या जो प्रबंधक के बच्चे हैं, उनकी शैक्षणिक गतिविधियों में सहायता प्रदान करने के लिए ये योजना मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा चलाई जा रही है। और इस वित्त वर्ष में अगर बात करें 2019-20 के, अब तक करीब एक हजार छात्र छात्राओं को नौ करोड़ अट्ठासी लाख रुपए से ज्यादा की सहायता इस योजना के अंतर्गत दी जा चुकी है। आगे अगर हम बात करें लघु वनोपज संग्राहकों द्वारा संग्रहित वनोपज का जो प्राथमिक प्रसंस्करण और मूल्य संवर्धन द्वारा उचित मूल्य दिलाने के लिए वन धन विकास केंद्र योजना शुरू की गई है। ध्यान रखिएगा, वन धन विकास केंद्र योजना क्यों शुरू करी गई है? संग्रहित वनोपज का प्राथमिक प्रसंस्करण करने के लिए, मूल्य संवर्धन द्वारा उनको उचित मूल्य दिलाने के लिए। ठीक है, एक बंधन केंद्र में 300 संग्राहक हैं, ये डेटा याद रखना है अपने को। राज्य लघु वनोपज संघ क्रियान्वयन एजेंसी है।
लघु वनोपज के संग्राहकों द्वारा संग्रहित वनोपज का प्राथमिक उपचार करके सही मूल्य प्राप्त हो सके, इसके लिए वनधन विकास योजना के तहत ट्राइफेड के द्वारा पहले चरण में तेरह जिलों में छियासी वनधन विकास केंद्र स्थापित किए गए हैं। ठीक है, ये देखिए, ये डेटा जो है ये अपडेटेड नहीं है बुक्स में, ठीक है, ये अपने को इसलिए डेटा ध्यान रखना है। ठीक है, और छियासी बंधन विकास केंद्र स्थापित किए गए हैं कितने जिलों में? तेरह जिलों में। प्रदेश में वनों का वैज्ञानिक प्रबंधन किया जा रहा है इसके माध्यम से, यानी कि साइंस एंड टेक्नोलॉजी का यूज इसके अंदर किया जा रहा है कि कैसे हम वनों का अच्छा प्रबंधन कर सकें। तो वैज्ञानिक प्रबंधन के माध्यम से इस वर्ष में जनवरी 2021 तक की स्थिति में 1010 करोड़ रुपए का राजस्व जो है वो प्राप्त हो चुका है। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा इसको। अगला प्रश्न है, हाल ही में मुख्यमंत्री ने ओमकारेश्वर में एक घाट किसके नाम पर निर्मित कराने की घोषणा की है? तो अभी ओमकारेश्वर में नर्मदा नदी के तट पर जो मध्य प्रदेश के नंदू भैया हैं, ठीक है, नंद कुमार सिंह चौहान, इनका भी हाल ही में निधन हो गया था, उनकी अस्थियों का विसर्जन करा गया, जहाँ पर मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने ओमकारेश्वर में नर्मदा का एक तट, एक घाट स्वर्गीय नंदू भैया के नाम पर निर्मित कराने की घोषणा की है। इसके साथ साथ उनकी स्मृति में एक विस्तृत ग्रंथ भी लिखवाया जाएगा, जिसमें मुख्यमंत्री से लेकर पार्टी कार्यकर्ताओं तक के विचार शामिल किए जाएँगे। इस ग्रंथ का विमोचन भी करवाया जाएगा। ये घोषणा जो है मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के द्वारा की गई है। अगला प्रश्न है, मध्य प्रदेश में संयुक्त वन प्रबंधन के लिए कितनी इको विकास समितियाँ गठित हैं? देखिए, किताबों के अपडेटेड डेटा की बात करें तो किताबों में जो अपडेटेड डेटा है ये है टोटल इको समितियों की अगर बात करें तो 831, ठीक है, लेकिन अभी अपडेट हो गया है डाटा ये एक हजार इक्यावन, ठीक है, ध्यान रखिए एक हजार इक्यावन संयुक्त वन प्रबंधन के लिए इको विकास समितियाँ गठित की जा चुकी हैं। देखिए, मध्य प्रदेश में अगर हम बात करते हैं वन प्रबंधन, ये समितियाँ क्यों गठित की गई, इनका उद्देश्य क्या है? देखिए, 22 अक्टूबर 2001 को, ध्यान रखिए 22 अक्टूबर 2001 को राष्ट्रीय वन नीति के अनुसरण में जन भागीदारी को सुनिश्चित करने के लिए इस प्रकार का एक सिस्टम बनाया गया था, जिसमें संयुक्त वन प्रबंधन के लिए कुछ समितियों का गठन किया गया था। ठीक है, संयुक्त वन प्रबंधन समितियाँ इनको कहा जाता है। इसमें तीन प्रकार की समितियाँ होती हैं, एक ग्राम वन समिति होती है, एक वन सुरक्षा समिति होती है और एक इको विकास समिति होता है, इको विकास समिति होती है। अलग अलग समितियाँ होती हैं और उनका एक क्षेत्र निर्धारित होता है कि उनको कहाँ से लेकर कहाँ तक, मतलब जैसे पाँच किलोमीटर जो वनखंड सीमा है उससे पाँच किलोमीटर दूर तक जो गाँव है उनके लिए वन सुरक्षा समिति है, मतलब है। बिगड़े वन क्षेत्रों में अगर हम बात करें तो वनखंड सीमा से पाँच किलोमीटर दूर तक विस्तृत ग्राम में आने वाली जो समिति है उनको ग्राम वन समिति कहा जाता है। इको विकास समिति जो है उसमें जो राष्ट्रीय उद्यान और अभ्यारण्य जो हैं, ठीक है, नेशनल पार्क और वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज जो हैं, उनमें जो जितने भी गाँव हैं उनकी बाहरी सीमा से पाँच किलोमीटर की परिधि में ऐसे गांव जिनका प्रभाव संरक्षित क्षेत्र के प्रबंधन पर पड़ता है, उसके लिए आपकी इको विकास समितियों का गठन किया जाता है। तो मध्य प्रदेश में अगर अभी हाल की बात करें तो संयुक्त वन प्रबंधन के लिए संतानवे सौ चौरासी ग्राम वन समितियों का गठन किया गया है। चार हजार सात सौ तिहत्तर वन सुरक्षा समितियों का गठन किया गया है और एक हजार इक्यावन इको विकास समितियों का गठन किया गया है। ठीक है, ये डेटा याद रखिएगा, ये डेटा आपको कोई नहीं बताएगा। ठीक है, और इनके माध्यम से सैतालीस हजार वर्ग किलोमीटर वन क्षेत्रों का प्रबंधन किया जा रहा है। इनको ऐड जरूर कर लीजिएगा एक बार, टोटल कितनी समितियां हैं वो भी ध्यान रखिए। वनखंड सीमा से पांच किलोमीटर दूरी तक स्थित ग्रामों में गठित वन सुरक्षा समिति जो है वो सघन वन क्षेत्रों में अवैध कटाई, चराई और अग्नि से क्षेत्र की सुरक्षा का काम करती है। इसके एवज में उन्हें आवंटित क्षेत्र से समस्त लघु वनोपज, रॉयल्टी मुक्त निस्तार और काष्ठ विदोहन का बीस प्रतिशत लाभांश दिया जाता है। किसको? इन समितियों को। कौन सी समिति को? वन सुरक्षा समितियों को। जैव विविधता के संरक्षण के लिए राष्ट्रीय उद्यान और अभयारण्य के बफर क्षेत्र की सीमा से पांच किलोमीटर की परिधि में स्थित ग्रामों में इको विकास समिति जो है वो गठित करी गई है और मध्य प्रदेश में कुल एक हजार इक्यावन इको समितियां अभी हाल में गठित हैं। इन वन समितियों में तैंतीस फीसदी महिलाओं की सदस्यता भी आरक्षित की गई है। ये भी आपको ध्यान रखना है कि वन समितियों में कितनी प्रतिशत महिलाओं को आरक्षण दिया गया है। ठीक है, तो ये तैंतीस प्रतिशत है। इसके साथ ही अध्यक्ष और उपाध्यक्ष के पद में से एक पर महिला की नियुक्ति अनिवार्य है। ठीक है, ये क्यों किया जा रहा है? महिला सशक्तिकरण को बढ़ावा देने के लिए। इस वित्त वर्ष में अगर हम बात करें तो पैंतीस सौ संतानवे किसानों ने बत्तीस हजार दो सौ अट्ठाईस हेक्टेयर क्षेत्र में बांस का रोपण भी किया है। आपको पता होना चाहिए कि मध्य प्रदेश में बांस के लिए आपकी एक बांस मिशन का गठन किया गया था दो हज़ार तेरह में। कब? तीन जुलाई दो हज़ार तेरह को। तीन जुलाई दो हज़ार तेरह को मध्य प्रदेश में बांस मिशन का जो गठन है वो किया गया है। मध्य प्रदेश में अगर हम बात करें तो सबसे ज्यादा बांस का उत्पादन कहाँ पे किया जाता है? मध्य प्रदेश के बालाघाट जिले में किया जाता है। ठीक है, तो ये चीजें इतनी याद रखिएगा। अगला प्रश्न है कि इस जिले के कैप्टन सुरेंद्र सिंह यादव दुनिया की सबसे ऊंची पहाड़ी चोटी माउंट एवरेस्ट को फतेह करेंगे। देखिए, निवाड़ी जिले के हैं कैप्टन सुरेंद्र सिंह यादव। कैप्टन इनके नाम के आगे इसलिए लगा है क्योंकि ये पायलट रह चुके हैं और मध्य प्रदेश के निवाड़ी जिले से, निवाड़ी जिले के रहने वाले हैं। ठीक है, ये अभी हाल ही में मध्य प्रदेश की जो पर्वतारोही हैं भावना डेहरिया, ठीक है, जिन्होंने माउंट एवरेस्ट को फतेह किया था, ठीक है, और उनका, उनके साहस और उनके माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने के दृढ़ संकल्प से प्रेरित होकर बर मार्गदर्शन से दुनिया की सबसे ऊंची पहाड़ी चोटी माउंट एवरेस्ट को 30 मार्च 2021 को फतेह करने के लिए रवाना होंगे। एक्चुअल में देखिए क्या होता है कि इनकी अभी हाल ही में ये ट्रेनिंग ले रहे थे। देखिए माउंट एवरेस्ट पर चढ़ना इतना कोई आसान नहीं है, उसके लिए पहले पूरी ट्रेनिंग होती है, उसके बाद इनको उस पर चढ़ने दिया जाता है। तो इनकी ट्रेनिंग जो है अभी हाल में कंप्लीट हुई है और ये भावना डेहरिया से उनके एक्सपीरियंसेस को शेयर करने के लिए आए थे कि भाई क्या क्या एक्सपीरियंसेस वहाँ पर होते हैं, ठीक है। तो ये अपने को नाम याद रखना है, एक नया जो नाम है भी पर्वतारोहियों में ये जुड़ने वाला है। अगला प्रश्न very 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 most important, world university games में मध्य प्रदेश राज्य तीरंदाजी अकादमी की कौन सी खिलाड़ी भारतीय टीम का प्रतिनिधित्व करेंगी? तो ये भारतीय खिलाड़ी हैं मुस्कान किरार और रागनी मार्को, ठीक है, तीरंदाजी अकादमी की हैं। मनीषा कीर की यहाँ पर अगर हम बात करें तो मनीषा कीर जो है ये शूटिंग से संबंधित हैं, ठीक है, शूटिंग चैंपियनशिप से संबंधित हैं। ये दोनों तीरंदाजी अकादमी की खिलाड़ी हैं। और 18 से 29 अगस्त 2021 तक चीन के, सॉरी चीन लिख गया है, चीन है, चीन का जो चेंगडू है, चेंगडू प्रांत जो है उसमें आयोजित होने वाली वर्ल्ड यूनिवर्सिटी गेम्स में मध्य प्रदेश राज्य तीरंदाजी अकादमी की मुस्कान किरार और रागनी मार्को भारतीय टीम का प्रतिनिधित्व करने वाली है। देखिए बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट है अगर हम बात करें मध्य प्रदेश में कि जो तीरंदाजी अकादमी है वो कहाँ पर। देखिए एक तो चीज ये ध्यान रख लीजिए कि मुस्कान किरार जबलपुर से हैं, रागनी मार्को भी आपकी जबलपुर से हैं, ठीक है। और यहाँ पर याद रखने वाली बात क्या है, कैसे याद रखना है आपको कि मध्य प्रदेश की जो तीरंदाजी अकेडमी है वो कहाँ है, जबलपुर। देखिए जहाँ पर अकेडमी होगी वहाँ का बच्चा स्पोर्ट्स में आगे बढ़ेगा, डेफिनेटली उसी स्पोर्ट्स में सबसे ज्यादा आगे बढ़ेगा जहाँ पर वो अकेडमी स्थित है। इसलिए यही कारण है कि दोनों जो आ, दोनों खिलाड़ी जो हैं ये आपकी जबलपुर से हैं, क्योंकि तीरंदाजी अकेडमी कहाँ पर है आपकी, जबलपुर में। कब स्थापित हुई थी ये तीरंदाज तीरंदाजी अकेडमी? ये स्थापित हुई थी 2013 में, ठीक है। तो ये दोनों खिलाड़ी जो है ये वर्ल्ड यूनिवर्सिटी गेम्स में भारतीय टीम का प्रतिनिधित्व करने वाली है। अगला है ग्रीन इंडिया मिशन योजना के बारे में। अभी हाल ही में वर्ल्ड बैंक के द्वारा मध्य प्रदेश में ग्रीन इंडिया मिशन योजना की सराहना की गई है, ठीक है, कि भैया आपने बहुत अच्छा कार्य किया है। तो ग्रीन इंडिया मिशन योजना के बारे में जानते हैं। प्रदेश स्तर पर वन विभाग में गठित परियोजना क्रियान्वयन इकाई द्वारा जलवायु परिवर्तन के खतरों से निपटने के लिए, ध्यान रखिए, वन विभाग में गठित परियोजना क्रियान्वयन इकाई द्वारा, किसके द्वारा? वन विभाग में गठित परियोजना क्रियान्वयन इकाई के द्वारा जलवायु परिवर्तन, देखिए ग्रीन लगा हुआ है, समझ जाइए जलवायु से रिलेटेड है, ठीक है। तो जलवायु परिवर्तन के खतरों से निपटने के लिए विभिन्न वैज्ञानिक अध्ययनों के आधार पर पाँच वर्षीय दीर्घकालिक योजना जो है वो तैयार की गई, ठीक है। प्रदेश के वनों को आठ विभिन्न लैंडस्केप परिदृश्यों में बांटा जाकर जलवायु परिवर्तन की दृष्टि से अति संवेदनशील, संवेदनशील और कम संवेदनशील क्षेत्रों की पहचान की गई है, ठीक है। कितने? आठ विभिन्न लैंडस्केप परिदृश्यों में इनको बांटा गया है। National mission for green India में पिछले वित्तीय वर्ष में 9217 हेक्टेयर क्षेत्र में पौधारोपण का उपचारित किया गया, ठीक है, उपचारित कराया गया। विश्व बैंक के द्वारा शत प्रतिशत अनुदान प्राप्त योजना कौन सी? इकोसिस्टम सर्विसेज इंप्रूवमेंट परियोजना, इसमें पाँच हजार तीन सौ सड़सठ हितग्राहियों की पहचान की जाकर बत्तीस सौ तीन हितग्राहियों को प्रशिक्षण और कौशल उन्नयन द्वारा रोज़गार के साधन के विकास आदि कार्य कराए गए हैं। ठीक है, तो ये इतनी चीजें आपको ध्यान रखनी है। अभी हाल ही में वर्ल्ड बैंक ने सराहना की है, तो स्वाभाविक सी बात है कि ये फिलहाल न्यूज में है। चलिए कमेंट करके बताइए कि वर्ल्ड बैंक की स्थापना कब की गई थी और वर्ल्ड बैंक का मुख्यालय कहां पर है, ये आपको कमेंट करके बताना है। यहां पे अगर थोड़ा सा हम बात करें ग्रीन इंडिया मिशन के बारे में, तो एक्चुअल में ये अभी हमने बात करी है मध्य प्रदेश की, ये केंद्र सरकार की महत्वाकांक्षी योजना है जिसको 20 फरवरी 2024 को राष्ट्रीय ग्रीन इंडिया मिशन के नाम से, मतलब इस योजना को, राष्ट्रीय ग्रीन इंडिया मिशन को एक केंद्र प्रायोजित योजना के रूप में शामिल करने के पर्यावरण एवं वन मंत्रालय के प्रस्ताव को स्वीकृति प्रदान करी गई थी। कब? 20 फरवरी 2014 को। इस मिशन के तहत बारहवीं पंचवर्षीय योजना में लगभग तेरह हजार करोड़ रुपए के निवेश से वनावरण में 6 से 8 मिलियन हेक्टेयर की वृद्धि करने का लक्ष्य निर्धारित किया गया था। ठीक है, तो इतनी चीजें जो है वो आपको इससे रिलेटेड याद रखनी है। दो प्रश्नों की बात करेंगे। कल दो प्रश्न हमने पूछे थे कि निम्न में से किसकी चित्रकला से संबंधित प्रदर्शनी को अक्टूबर 2019 में इटली में प्रदर्शित किया गया था। मैंने अक्टूबर 2019 के करंट अफेयर में भी आपको इसके बारे में बताया था। ये जोधैया बाई बैगा हैं। जोधैया बाई बैगा जो है, इनकी प्रदर्शनी, इनकी चित्रकला को एक प्रदर्शनी में इटली का जो मिलान शहर है, ठीक है, इटली का जो मिलान शहर है उसमें प्रदर्शित करा गया था। इनका संबंध कहां से है? इनका संबंध है मध्य प्रदेश के उमरिया जिले से। किस जिले में दंदरौआ मंदिर स्थित है जहां प्रतिष्ठित हनुमान जी की मूर्ति डॉक्टर हनुमान के नाम से प्रसिद्ध है? तो ये दंदरौआ मंदिर जो है ये मध्य प्रदेश के भिंड जिले में स्थित है। डॉक्टर हनुमान क्यों कहा जाता है? डॉक्टर हनुमान इसलिए कहा जाता है क्योंकि यहाँ पे किंवदंती है या इस तरीके की मान्यताएं हैं कि वहां पर कोई सा भी असाध्य रोग हो वहां पर जाने मात्र से ही सही हो जाता है, इसलिए वहां उनकी जो मूर्ति है उसको डॉक्टर हनुमान के नाम से जाना जाता है। तो दंदरौआ मंदिर कहां पर स्थित है आपका? मध्य प्रदेश के भिंड जिले में स्थित है। एक और चीज, आप लोगों के कमेंट्स बहुत कम आ रहे हैं, कमेंट्स करिए ज्यादा से ज्यादा और वीडियो को लाइक जरूर करिए ज्यादा से ज्यादा। आपके लाइक से ही हमें मोटिवेशन मिलता है। बाकी वीडियो देखिए, कंटेंट आपको, आपको पता होगा, कंटेंट में हम कोई भी ऐसा नहीं रखते हैं। आपको देखिए करंट अफेयर्स पढ़ना है, ठीक है। बहुत सारे यूट्यूब चैनल्स हैं जो आपको करंट अफेयर्स नहीं, वो आपको न्यूज़ेस पढ़ा रहे हैं। आपको न्यूज़ेस नहीं पढ़ना है, आपको ये नहीं पढ़ना है कि मध्य प्रदेश में किस जिले में लॉकडाउन लगाया जाएगा, ये प्रश्न आपसे एग्जाम में कभी नहीं पूछा जाएगा, ठीक है। ऐसे ऐसे मतलब बहुत सारी, मतलब मैं देख रहा हूँ बहुत सारे चैनल्स ऐसे हैं जो आपको न्यूज़ेस कंटिन्यूसली पढ़ाते जा रहे हैं। इसमें ऐसी जगह अपना टाइम बर्बाद ना करें। मुझे, मैं नहीं कह रहा हूँ कि आप देखें ना देखें, वो आपकी मर्जी, आपको देखना है नहीं देखना है, लेकिन आपको सिर्फ वो चीज़ पढ़ना है जो current affairs point of view से इंपॉर्टेंट है। आपको न्यूज़ नहीं पढ़नी है, मध्य प्रदेश में न्यूज नहीं पढ़ रहे हैं, है ना। न्यूज़ पढ़ना है तो आप आज तक देखिए, एमपी के बहुत सारे न्यूज चैनल है वो देखिए।
चलिए आज के लिए आपका पहला प्रश्न है, केंद्र सरकार में रसायन और उर्वरक मंत्री कौन है? तो रसायन और उर्वरक मंत्री इन चार में से आपको कमेंट करके बताना है। दूसरा जो प्रश्न है वो है, निम्नलिखित में से कौन भारत के नियंत्रक महालेखाकार है? देखिए मैं पूछ रहा हूं भारत के नियंत्रक महालेखाकार कौन है, ये चार में से आपको एक कमेंट करके बताना है। तो वीडियो को यहीं फिनिश करते हैं। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक जरूर करिए। Thank you very much.